आज मैं आपको एक और नया तरह की डिजाइन बनाना सिखाऊंगी तो चलिए स्टार्ट करते हैं भूल के इसाप से मैंने क्यारिस का नमबर 8 पे सैट किया हुआ है इस डिजाइन को बनाने के लिए हमें इस तरह के टांसफर टूल की जोग पड़ेगी और यह जो डिजाइन ह मिजाएंगे आपके वाले जो नमदे दनगा इस सईट टाल दूएट कि इतर वाले में संथे अ फंद याई है है Sus? ऐसे इस किया है दो नेडल हमें छोड़नी है फिर से हम जो दूसरी साइट से दो फंदे निकालेंगे यहां पेज हो है मुझे जाली देनी है यह जो हमने दो निडल छोड़ी है यहां पें हम प्रणा निकालेंगे और इस साइट देंगे यहां पे हमारी जाली बन जाएगी पीछी वाली निडल आगे की साइट करनी है और फिर से दों लगाएंगे अब हम ये वाले चार फंदे लेंगे अपने कि इस तरह से इस साइड के दो फंदे दो फंदसे मैंने इस साइट के दोसब्रड़े के ये शाइड डॉल ही और यह वाले पंदे ĩ मैंने जाली दिती आप दो फंदे छोड के यह हा पिमैं जाली दूंगी दूरसी पीछे वाली जो निडल है वह आगे की साइट करके फिर से हम दो सलाईयां लगाने के बार आप यहां पर कुछ निकरना है हमें यहां पर मैंने देखिए तीन जालियां दी हैं तो पहले हमने दूसरी फंदे में जाली दी ती तीसरे में अब हम चौथे फंदे में जाली देंगे फंदा निकाला दूसरी साइट डालेंगे नेडल लाकी की साइट कर देंगे और फिर हम दो सलाईयां इस तरह से जो है मारी रिजाइन जो है कंप्लीट हो गई है इसी स्टाप को रिपीट करते मैंने नीचे की साइट बनाया हुआ है पहले आपको क्या करना है यहां से दो फंदे निकाल लें फिर दो फंदे साइट से दो फंदे छोड़ देने आपको फिर यह वाले बीच वाले चार फंदे लेने हैं और थार्ड स्टैप में क्या करना है आपको थार्ड स्टैप में यह चार फंदे छोड़के इन चार फंदों मे कि जो है हम डेजाइन बनाएंगे तो इसी इस टाप को जो है रिपीट करते हुए मैंने नीचे की साइड बनाया है प्लेन सलाइया चला के फिर आपको दिखा कर कि इस तरह से इस तरह से आपकी जो डेजाइन है वह बनकर आएगी प्लीज मेरे चाइनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियोस की जानकारी के लिए बेल आइकन दबाएए थांक यू